दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए हम इस उने बताएंगे कि कैसी हम पेपर कप मेकिंग उद्योग खोल कर महीना में लाखों रुप्या कमा सकते हैं दोस्तो इसी वीडियो में हम आगे आपको लाइफ दिखाएंगे कि पेपर कप किस तरह से बनाया जाता है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पेपर कप होता क्या है दोस्तों पहले जो है प्लास्टिक कप यूज किया जाता था हम लोग प्लास्टिक कप यूज करते थे कॉफी पीने में टी पीने में या फिर आइस्क्रीम खाने में तो उस समय होता क्या था जब हम ल और उसमें मिल जाता था उस चीज में जैसे माले जी हम कॉफी रखते हैं तो कॉफी में जो है वो केमिकल मिल जाता था और जब हम पीते थे तो हम लोग के सरीर में चला जाता था और वो केमिकल पहुत ही नुक्सान पहुशाता था हम लोग के सरीर को तो अलग-अलग तरह का बीमारी फैला देता था सरीन में जिससे कारण उस पे बैन लगा दिया गया है अब जो है उस पर पूरी तरह से वो भी उतना अच्छा नहीं, उसका भी कुछ न कुछ side effect है, और ये paper cup जो है, इसका कोई भी side effect नहीं है, ये प्रिया वरन के unroof है, इसका यूज करने में कोई भी problem नहीं आती है, किसी भी तरह का बीमारी नहीं होती है, जिसके कारण ये बहुत ही अच्छा product है, घर से हम बाह जो है demand market में बहुत ही ज्यादा है, इसलिए हम लोग इसका उद्योग खोल के और अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं, कि इसमें raw material कौन-कौन से चरोद परती है, तो दोस्तों इसमें raw material ज्यादा नहीं लगती है, सिर्फ paper लगता है और अगर आप उसपे printer बनाना चाहते हैं, जैसे कि देखिए, यहाँ यह जो है printed है, यह printed है, अलग अलग तरह का जो है, इसपे design बनाया हुआ है, तो यह printed कप हुआ, और इसी तरह है, देखिए, यह भी printed कप हुआ, यह जो है, यह simple है, इसमें कोई भी color का जोगत नहीं होता है, तो अगर आप इस तरह का कप बनाते हैं, तो इसमें कोई भी color का ज़रोत नहीं होगा, और अगर आप जो है, इस तरह का कप बनाते हैं, printed कप, तो इसके लिए आपको जो है color का भी ज़रोत होता है, इस print को इस पे print करने के लिए, चलिए, अब जो है, हम production कैसे किया जाता है ये देक्लेंट आज झाल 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 आप जो है इसमें जो है कही तरह का पेपर कप बना सकते हैं जिसके 90 ml का 100 ml का 110 ml का 150 ml का 210 ml का 250 ml का तो इसमें जो है यहां दियागा है number of cup per ton यानि एक टन में आप कितना कप बना सकते हैं देखिए एक टन पेपर में आप जो है 90 ml का 90 ml का 44,5,000 कप बना सकते हैं इसी तरह 100 ml का एक टन कप पेपर से 42,5,000 बना सकते हैं इसी तरह 110 ml का 38,4,000 150 ml का 33,6,000 210 ml का 26,4,000 इसी तरह 250 ml का 19,5,000 आप तयार कर सकते हैं इसके बाद देखिए यहां production जो है capacity दिया गया है per hour जो है 2700 यानि 2700 चोप per hour तयार कर सकते हैं किसी भी साइज का देखिए production पर मंत आप कितना कर सकते हैं अगर आप 16 घंटा यानि 16 आवर पर डे काम करते हैं और महिना में 24 दीन जे अगर काम करते हैं तो आपको production टोटल होगा 10,36,800 इसी तरह 100 ml का भी होगा यानि इतना ही अब बात कर लेते हैं देखिए यहां दिया गया है 37,000 पर डेटरंड पेपर का कॉस्ट लगता है जेल प्राइस जो है आपको लगभग जो है 29 रुप्या 50 पहिचा 100 कप का आता है 90 ml का 100 ml का 30.5 यानि 30 रुप्या 50 पहिचा 110 ml का 33 रुप्या इसी तरह से जो है एप्रोक्सिमेटली जो है आपको टोटल खर्च जो है 100 कप त्यार करने में 25 रुप्या 77 पहिचा मैक्सिमम लगता है जो आप शेल करते हैं मार्केट में रिस्रिब्यूटर प्राइस में जो है मीनिमं 29 रुप्या 50 पहिचा में तो आपको जो है टोटल प्रोफिट होता है पर 100 कप पे 3 रुप्या 74 पहिचा और महीना में इस तरह से आप जो है 38,823 रुप्या इंकम कर सकते हैं यह 90 अमेल का कप से इसके तरह 100 अमेल का कप से 37,780 रुप्या इसके बाद 110 अमेल का कप 1 रुप्या